भगवान शिरी राम को सरवसरेष्ट धनूर धारी माना जाता है। प्रभू शिरी राम कोदंड नाम का धनुस धारन करते थे। कहते हैं कि इस धनुस से जब बान चोड़ा जाता था तो यह लक्षे को भेद कर ही वापस आता था। शिरी राम ने एक बार शमुद्र को शुखाने के लिए कोदंड पर प्रतिंचा चढ़ा दी थी। शमुद्र के देवता वरुन देव पर कट हो गए और उनसे प्रार्थना करने लगे थे। बहुत अनुने और विने के बाद अगवान राम ने अपना तीर तरकश में रख ल गया। जब रक्त बह चला तो रगुनाथ जी ने धनुस पर तीर चढ़ा कर शंधान किया। अब तो जयनत जान बचाने के लिए भागने लगा। वह अपना असली रूप धर कर पिता इंदर के पास गया। पर इंदर ने भी उसे श्री राम का विरोधी जानकर अपने पा के द्रोही को कौन हाथ लगाए। जब नारद जी ने जयनत को भैबीत और व्यकुल देखा तो उन्होंने कहा कि अब तो तुम्हें प्रभू श्री राम ही बचा सकते हैं उन्हीं की सरन में जाओ। तब जयनत ने पुकार कर कहा ये सरनागत के हितकारी मेरी रक्षा जयनत अपनी जान बचाने के लिए अपने पिता की सरन में गया तो उन्होंने उसे सरन देने से इंकार कर दिया। तब वह तीनों देवों के पास गया तो उन्होंने कहा कि अब तुम्हें श्री राम ही बचा सकते हैं जाओ उनकी सरन में। तब वह स्री राम स्री राम कहता उनकी और भागा श्री राम के चर्णों में गिर कर उनसे शमा मांगी तब उसकी जान छुटी फिर भी उसकी एक आँख गायल हो गई थी क्योंकि प्रभू श्री राम का छोड़ा बान कभी निश्मल नहीं होता तो दोस्तो भारती संस्कृती से जुड़ी ऐसी हिरोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल खोजबीन को सब्सक्राइब करना ना भूलें देखते रहें खोजबीन चैनल